24 घंटे बाद बुद्ध ग्रह करने जा रही हैं, शनी की राशी में प्रवेश इन राशियों पर पड़ेगा विशेश प्रभाव, खुल सकते हैं किस्मक के नएद्वार, जिसका असर सभी राशियों के लोगों पर देखने को मिलेगा. लेकिन तीन राशियां ऐसी हैं, जिनको बुद्ध ग्रह का गोचर लाबकारी साबित हो सकता है. आईए जानते हैं ये लकी राशिया कौन सी हैं? व्रिश राशी आप लोगों के लिए बुद्ध ग्रह का गोचर शुब फल्दाई साबित हो सकता है. क्योंकि बुद्ध ग्रह आपके कर्म स्थान पर गोचर करेंगे. इसलिए इस समय आपको काम कारोबार में अच्छी सफलता मिल सकती है. साथ ही अगर आप किसी नए काम की शुरुवात करना चाहते हैं, तो यह अवधी आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी. मतलब व्यापारी अपने व्यापार का विस्तार कर सकते हैं. वहीं जो लोग बेरोजगार हैं, उनको नौकरी मिल सकती है या बात चल सकती है. साथ ही इस अवधी में नौकरी पेशा लोगों को कारिस्थल पर नया कार्यभार मिल सकता है. साथ ही प्रमोशन और इंक्रिमेंट की बात चल सकती है. मेश राशी वुध्ग्रह का राशी परिवर्तन मेश राशी के जातकों को अनुकूल सिद्ध हो सकता है. क्योंकि यह गोचर आपकी राशी से ग्यार हवे स्थान में होने जा रहा है, जिसे इंकम और लाग का भाव माना गया है. इसलिए आपके इंकम में जबरदस्ट बढ़ोतरी हो सकती है. साथ ही आय के नए माध्यम बन सकते हैं. साथ ही इस दौरान आपको आर्थिक स्थिती काफी मजबूट होगी. आप अलग-अलग रास्तों के जरिये धन कमाने में काम्याब रहेंगे. वहीं इस समय आप प्रापर्टी का लेन देन कर सकते हैं. जो आपको लाबकारी साबित हो सकता है. मिथुन राशी आप लोगों के लिए बुध्ग्रह गोचर शुब फलदाई सिद्ध हो सकता है. क्योंकि बुध्ग्रह आपकी राशी से नवम भाव में गोचर करने जा रही हैं. जिसे विदेश स्थान और किस्मत का भाव माना गया है. इसलिए इस समय आपको भाग्य का साथ मिल सकती है. मतलब कारियों की सिद्धी हो सकती है.